पुल्वामा में आतंग की हमले में शहीद हुए चवाली इस जवानों की खबर ने देश के हर एक नागरिक को सोचने पर मजबूर कर दिया है वहीं आज देश भाबुक और आकुरुशित नजर आ रहा है देश के कोने कोने से आकुरुश की तस्वीरे आ रही हैं यह तस्वीरे मत्रा के गोबर्दन की हैं जहां पर युवाओं दोरा पाकिस्तान के पुतले के साथ जुलूस निकाला गया जुलूस में युवाओं दोरा पाकिस्तान मुड़ाबाद के नारे लगाए गए जुलूस के बाद यवाओं ने पाकिस्तान का प्रतिकात्मक फुतला मिट्टी का तेल डाल कर फूका यवाओं नौरा प्रतिकात्मक फुतले को जला कर पैरों तली को चलकर आक्रोश जाहिर किया गया आकुरुशित लोगों ने गोबर्दन उपजिलादिकारी नागिंदर सिंग को प्रधान मंत्री के नाम ग्यापन भी दिया क्या नाम है आपका विश्णुकांत गोस्वामी आज रादागुन सभ्जी मंडीबारा आप में पुतला धेन क्यों किया है जो पाकिस्तन के द्वारा जो आज अटेक किया गया ये शूख्ष में आतंग बादी फिरायन हमला जो किया गया है हमारे सेनेकों को जो मारा गया है उसके लिए हमने पाकिस्तन का पतला धेन किया है आप क्या चाहते हो? वामे सैना में भरती होकर अपने को बीर शहीद सिपाईयों का बदला लेने की चिंगारी जलती हुई दिखाई दी कैनल मार्च के दौरान हर आँख नम दिखाई दी सैकलों की तादात में युवा श्रद्धानजली के लिए आगे आए संगठन भारतिय जनसेबक संग, महानड़ा पिरताप सैना, भगबा दल, दीन बंदू दल के कारेकरताओं ने पाकिस्तान का फुतला फूक कर अपना गुस्सा जाहिर किया सभी पतादिकारियों ने कहा कि कल जो हमला हुआ है अब तक का सबसे बड़ा हमला है और यह कृत्ते बहुत ही चिंदनिया वा निंदनिया है हमारे परधान मंतरी जी को विर्शहीदों की सहाधत का बतला लेना चाहिए चारो तरफ पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारे लगाए गए इस मौके पर भरत सींग, हरेंद ससोदिया, रितेश गौतम, हरीश शर्मा, रभी पंडित, बिक्रम ससोदिया, सौरप ससोदिया, बलडराम सींग, छोटु शर्मा और विश्नु सींग मुखे रुप से उपस्तित रहे तो यह एक कुकरत्या पाकिस्तान की तरफ से किया गया है, जिसको खाने के लिए पैसा मोई या नहीं है, और एजी गिरौली हाट विश्व के सामने अपना एक दूसरा चरितरा है, और हम आसा करते हैं अपने महनिया प्रधान मंत्री से कि वो इसके लिए पाकिस्तान के खि इठाएंगे और इसको कड़ा जबाब देंगे जिससे आगे यह ना हो और मैं दो सब्दों दो लाइनों में यह बात कहना चाहूंगा, अब नाकबदारों से यारी हो और हर कुत्ते को गोली मारो, कस्मीरी हो या बहारी हो, जो कल प्रवामा में आतंक की हमला हुआ है, उसक भी चाहता हूं कि यह पाकिस्तान की आखरी भूलती है, अगर हमारी भारेस सरकार आगे से कुछ भी ऐसा कुछ हो, उससे पहले पाकिस्तान को 42 की जगह पर 420 कम से कम 1-0 फालतु लगा कर हमें अटेक करना चाहिए, पहले सर्जीकल स्ट्राइक से भी खत्रनाख होना और जो बाद के जावान-स अपाई सईध हुए हैं सरोपटम हम उनके परवार को धाज़ना सुछना मैं और भगवान से प्रातना करते हैं कि इसकृष्ट को उनके परवार वालों को सेने की सक्ति परदान करें और यह जो पाकिस्तान द्वारा जो क्रत्य किया गया है आतंक वादिर्वार हम इसकी कड़े सब्दों में तो निंदा करते ही हैं उसके साथ ही हम पाकिस्तान को जवाब देने के लिए भी बिल्कुल तैयार